दोस्तों नमस्कार, आएंसी टीवी पर आपका स्वागत है, देश के कृशी मंत्री शुरी शिवराज सिंग चौहान ने सदन में संसद के पठल पर जूट बोला है, उस जूट का परदाफाश मात्र एक मिनट पैतिस सेकंड में हम करेंगे, वो वीडियो एक मिनट पैतिस सेक में या बाद में सरकार आने पर जो वादे करती है वो निभाती में हैं, उन्होंने उदाहरण के तौर पर करजे की बात की, पहले सुनिए और फिर परदाफाश करेंगे शुरी शिवरा सिंग चौहान को, जिन्होंने सदन के पडल पर छूट बोला है, अपने घोष्णा पत्रों में, केंदर के और राजी के, एक बार नहीं अन्यकुमबार का, जैसे हम सरकार में आएंगे, सारे करजे माफ कर दिये जाएंगे, मदप्रेस, 36 गार्व, राजिस्तान, इनके नेता गए थे, सभाओं में गिंती गिंते थे, दो लाग तक के करजे माफ दस दिन के अंदर, और बोलते थे, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस दिन में करजा माफ, ने तो ग्यार में दिन मुक्ख मंत्री हटा दिया जाएगा, लोगों ने एक बार जिता दी, अठारा में, इंदजार करते रहे, दस दिन हो गए, एक महीना हो गया, एक साल हो गया, करजा माफ नहीं हुआ, तो सबा साल में फिर से कांग्रेज की सरकार ही चली जी मद्द प्रदेश में, वैसे मद्द प्रदेश में आप जाएंगे, तो शिवरास सिंग चौहाँ, जीने मामा भी कहा जाता है, यही कहा जाता है, कि मामा जो है, वो गप बहुत बारते हैं, कई लोग उन्हें गपोर्ड शंक भी कहते हैं, अब आपको एक मिनट पैतिस सेकंड के वीडियो से परदाफाश करते हैं, उनके जूट का, वैसे विपक्षी शांसत जब भी राजसभा में अपना वक्तव्य देते हैं, तो राजसभा के चेयर्मेन तथा उपराश्टपती हमेशा ऑथन्टिकेट करने की बात करते हैं, लेकिन इस मसले पर वो चूप रहें, जरूरी है, जो चेयर्मेन साहब है, जो उपराश्टपती जी है, इस मसले को गंभीरता से लेंगे, कि एक क्रिशी मंत्री किस तरह से सदन के पटल पर चूप बोल रहे हैं, और वो जूट देखिए, ND TV इंडिया के सोजन्ने से, 2018 का वीडियो है, जब मध्यपरदेश के ततकालिन कमालाथ, जो मुख्य मंत्री थे, शुई कमालाथ, उन्होंने शपत लिया था, तीन राज्यों में सत्ता में आई और जो वादे किये थे, उसे वो पूरा करने की शुरुआत कर दी है, मध्यपरदेश में भी मुख्य मंत्री पद की शपत लेने के दो घंटे के भीतर, कमलाथ ने कॉंग्रेस का पहला वादा पूरा कर दिया, उन्होंने पहला काम किया, किसानों की कर्ज माफी से जुड़ी फाइल पर साइन करने का. विपक्ष के सारे धुरंधर कॉंग्रेस नेताओं के शपत गरहन में इकठा हुए, दफ्तर संभालते ही मध्यपरदेश के अठारवे मुख्य मंत्री ने, पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी के कर्ज माफी के वाइदे पर दस्तखत कर दिये. कर्ज माफी जून 2009 के बाद कर्जदार किसानों की होगी, इसमें लगभग 33 लाख किसानों को फाइदा मिल सकता है. उध्यक्ष के किसानों पर अलग-अलग बैंकों का 70,000 करोड रुपए से जादा का कर्ज है, इसमें 56,000 करोड रुपए का कर्ज 41 लाख किसानों ने लिया है, वहीं लगभग 15,000 करोड रुपए इन पीए हैं. माना जा रहा है कि लगबग 1,87,000 करोड रुपे के कर्ज में डूबी राजे सरकार पर इससे और 20,000 करोड रुपे का भार आएगा हाला कि BJP कर्ज माफी को समाधान नहीं मानती